प्रिय छात्र, अहमपि त्वम अष्टादश पाठ तस्य अभ्यास प्रश्नानि पठामि, त्वं ध्यान शृण्वन्तु। आइए देखते हैं एटीन जो चैप्टर है आपका, बिलस्य वाणी कदापि में न श्रुता, उसके अभ्यास के प्रश्न। उसमें पहला प्रश्न है, कीदृश सिंह वने इतस्ततः परिभ्रमण करोत् मतलब कैसा शेर वन में इधर उधर घूम रहा था। तो सुधार्थ सुधार्थ मतलब भूख से व्याकुल शेर ऐसे इधर उधर घूम रहा था। श्रृंगाल से नाम की मासित लोमड़ी का नाम क्या था? तो उसका नाम था दधिपुच्छ। श्रृंगाल से गुहाएँ का प्रविष्ट, सो लोमड़ी के गुफा में कौन प्रवेश करता? तो सिंह प्रवेश करता है। उसके बाद है एक वाक्य संस्कृत भाषायाम उत्तर लिखत। उसके अंदर पूछा गया है सूर्यास्त समय सिंह किम अपश्यत, सूर्यास्त के समय सिंह सिंह शेर होता है वो क्या देखता है? तो एका महती गुफा में अपश्यत, एक बड़ी गुफा को वो देखता है। श्रृंगाल कश्य पद पद्धति अपश्यत, श्रृंगाल वो किसके पैरों के निशान देखता है? तो सिंहस्य। श्रृंगाल से वचन श्रुत्वा सिंह किम अपकरोत्, लोमड़ी के वचन को सुन सुनकर सिंह क्या करता है? तो लोमड़ी के वचन को सुनकर शेर सिंह होता है वो सहसा श्रृंगालस्यम आहयत, मतलब वो तुरंत ही लोमड़ी को पुकारता है। बिलस्य वाणी न कदापि में श्रुता इति वाक्यम क वदति, ये वाक्य लोमड़ी बोलती, श्रृंगालम वदति। घटना क्रमानुसार वाक्यानि लिखत, उसके अंदर आपको स्टोरी को अरेंज करना है। जैसे पहले नंबर पे आएगी सुधार्थ कचित आहारम न अलभत, जैसा आपकी स्टोरी है तो पहले नंबर पे आएगा। दूसरे नंबर पे आएगा अत अत्र निगूढ़ो भूत्वा तिष्ठामि। तीसरे नंबर पे आएगा भो बिल भो बिल किम न स्मरसि। चौथे नंबर पे आएगा यदि त्वं मान आहयसि तहि अहम द्वितीयं बिलम यास्यामि। पांचवें नंबर पे आएगा इत्थम विचारम स सहसा शृंगलम आह्वानम आह्वानम करोति अकरोत्। उसके बाद छठे नंबर पर शृंगाल अपि ततम दूरम पलायनम इमम अपठत। तो इस तरह पूरी स्टोरी की जो नंबर दिए गए हैं उस हिसाब से आपको पहले नंबर पे आएगा, सेकंड में ये आएगा। तो इस तरह आप ये पूरा अरेंज करना है स्टोरी को। उसके बाद आएगा कृदंत प्रकार लिखत। जैसे कि दृष्टवा शब्द है तो जब भी कोई भी धातु को, ये दृष्ट धातु है उसमें वा त्वा प्रत्यय लगता हो या तुम त्वा और यह प्रत्यय लगता हो तो संबंध कृदंत होगा। तो यहाँ पर त्वा प्रत्यय है दृष्टवा, तो उसके बाद है भूतवा, उसमें भी त्वा प्रत्यय है तो संबंधक संबंधक कृदंत होगा। विचिन्त्य, बीज उपसर्ग और य लगने से, त्वा और य लगने से वो संबंध कृदंत होता है, और धातु को तुम प्रत्यय लगने से वो हेत्वर्थ कृदंत होता है।
तो ये हेत्वर्थ कृदंत हुआ है। उसके बाद है प्रविश्य, उसमें भी संबंध कृदंत होगा, क्योंकि ये पर उपसर्ग है और यह प्रत्यय लगा है। तो जब भी कोई भी धातु को त्वा और यह उपसर्ग के साथ लगता है तो संबंध कृदंत होता है, और तुम लगता है तब भी हेत्वर्थ कृदंत होता है। उसके बाद है स्म प्रयोगण क्रियापद परिवर्त्य, इसके अंदर आपको क्रियापद को स्म का प्रयोग लगाना है। उसके अंदर अचिंत्य शब्द है तो उसको आपको प्रेजेंट टेंस में एक वचन में, अन्य पुरुष एक वचन में लाना है, फिर पीछे स्म लगाना, जैसे कि चिंतयति स्म हो जाएगा। जैसे अगच्छत शब्द है तो उसमें प्रेजेंट टेंस में आपको अन्य पुरुष एक वचन में लाओ पास्ट टेंस को, तो गच्छति और फिर स्म लगाना है। उसके बाद अपठत शब्द है तो उसका पठती स्म हो जाएगा। अवसत है तो वस्ती स्म हो जाएगा। समास प्रकार लिखा, समास में सूर्यास्त तो विसर्ग के साथ है तो षष्ठी तत्पुरुष समास होगा। ये भी पद पद्धति विसर्ग के साथ तो षष्ठी तत्पुरुष होगा। भयभीता आ की मात्रा है तो तृतीय तत्पुरुष समास होगा। गर्जन प्रति ध्वनि, ध्वनि तो ये भी षष्ठी तत्पुरुष समास होगा आपका। उसके बाद इंग्लिश वाले प्रश्न आपको ये खुद से करने हैं। उसके बाद है आपका आठवां प्रश्न है, उसका आपको संस्कृत का इंग्लिश में ट्रांसलेशन करना है, तो इस सेंटेंस में आप इंग्लिश का ट्रांसलेट कर सकते हो। उसके बाद है नौवां प्रश्न, अव्यय पदाना अर्थम लिखत, तो उसका आपको इंग्लिश में इसका वर्ड यदा का होगा वेन होगा, तथा का सिमिलरली होगा, कुत्र का भी वेर होगा, यदा का वेन होगा, तथा का सिमिलरली, कुत्र का वेर होगा, ईद का फ्रॉम here होगा और सर्वदा का ऑलवेज होगा। तो इस तरह आपको इंग्लिश में उसके नाम लिखने। तो यहाँ आपका 18 चैप्टर के साइज खत्म होती है। अपनी नोटबुक में अच्छे से लिख ले और उसको याद भी कर ले।